जगत में प्रतेइक वेक्ति को किसी ना किसी प्रकार की निर्बलता अवश्य होती है जैसे कोई बहुत तेजी से दौर नहीं पाता तो कोई अधिक भार नहीं उठा पाता कोई आसाध्धे रोग से पीडिस रहता है तो कोई बड़े हुए पाठों को स्मरण में नहीं रख पाता ऐसे अनेको उधारन और भी हैं कि आप किसी ऐसे वेक्ति को जानते हैं जिसे सब कुछ प्राप्पो और हम जीवन की उस एक निरबलता को कि जीवन का केंद्र मान कर जीते हैं इस कारणवश रिदे में दुख और असंतोश रहता है सदा निरबलता मनुष्चे को जन से अत्वा संजूग से प्राप्त होती हैं किन्थ उस निरबलता को मनुष्चे का मन अपनी मर्यादा बना लेता है कि इन्तों कुछ वेक्ति ऐसे भी होते हैं जो अपने पुरुशार्थ और स्ट्रम से उस निर्बलता को पराज़त कर देते हैं कि या भेद है उनमें और अन्य लोगों में या आपने कभी विचार किया है सरल सा उत्तर है इसका जो वेक्ति निर्बलता से पराज़त नहीं होता जो पुरुशार्थ करने का साहस रखता है रुदय में वो निर्बलता को पार कर जाता है अर्फात, निर्बलता अवश्य इश्वर देता है, किन्तु मर्यादा, मर्यादा मनुष्य का मन ही निर्मित करता है तो आम विचार कीजे अर्फात, निर्मित करता है